सबसे काल दोस्तों मैं हूँ प्रोफेसर जीएस बत्रा आपका होस्त दोस्त लाइफ कोच और मेंट और भी और आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल प्रोफेसर जीएस बत्रा एससम आई टीएसम और इसका गुरूप जैसा कि आज पूरे दिन भर से हम इंतजार कर रहे थे इंस्टिट्यूट ने मच अवेटेड ऐफेक्यू जारी कर दिये हैं तो आईए अपन ऐफेक्यू पे अपना डिसकेशन शुरू करते हैं इंस्टिट्यूट ने क्या दिया हमें ऐफेक्यू और आप्ट आउप्शन के लिए हैं आप उदिहाई दे रहा होगा इसके अंदर हम पढ़ना शुरू करते हैं इसको इसमें कहा गया है इन कंटिनुएशन इन कंटिनुएशन तो दे इंपर्टेंट अनौंस्मेंट डेटेट 15 & 17 2020 student who have made applicant for the appearance of May 20 examination and to change the city of the examination or to opt-out of the May 2020 examination in lieu of it appear in November 2020 examination with due carry over of the fees paid exemption etc. go through the FAQ mentioned below पिछली बार जब इंस्टिटूट ने 15 को कहा था कि आपको opt-out option दे रहे हैं तो हम सब के मन में कुछ प्रशन थे हमने इंस्टिटूट को लिखा भी सभी ने लिखा होगा आपने भी लिखा आपके टीचर्स ने भी लिखा 17 को प्रेसिडेंट साब ने कहा कि इसके ऊपर हम जल्दी एक जारी करेंगे और एक जारी कर दिया गया है तो वह सारा एक यू हमारे मन में जो प्रश्न थे उनी को लेके था तो देखें क्या कह रही है इंस्टिटूट इन एक यूज में सबसे पहला इसके साथ-साथ अपना कुछ भी मन में प्रश्न है मेरा व्यू है मैं वो देता चलू साथ-साथ-साथ-साथ- आपको मेरा परस्नल ऐसा मानना है फेस मास्क हम किसी भी टाइब का लगाया करते हैं कुछ टाइम तक तो ठीक रहता है लेकिन लंबे समय तक रहां लगा के रखना और आप उन सेंटर्स पे जाएंगे वहां को यह सी इंवार्मेंट तो होगा नहीं आपको शायद पंखा न लगातर मास्क लगा कर रखने कि अगर आधित नहीं हुई तो शायद एक्जाम देना भारी पड़ जाएक और बिना मास्क लगाया हमें एक्जाम देने नहीं देंगे तो मेरे कंसर्ण है इसके उपर और शायद मैं इसके लिए इसके बारे में कुछ और विचार करे कि कैसे से और बैटर कर सकते हैं तीन घंटे लगाता रखना थोड़ा एक मुश्किल काम हो सकता है बच्चे के लिए सेकेंड तो कैरी आउट ए स्मॉल ट्रांस्परेंट बॉटल ऑफ हैंड सैनिटाइजर को दिक्कत वाली बात नहीं है तो मेंटें दा सोशल डिस्टेंसिंग अट करके बैठ पाएगा कि नहीं बैठ पाएगा क्योंकि नॉर्मली आदत नहीं है इस कोरोना की सिचुएशन बच्चे तो वैसे भी बाहर निकले नहीं है घरी बैठ के पढ़ रहे हैं तो मासवास की तो आदत बहुत कम है उनको दूसरों की तरह बाहर मटर के स्थिकरते नही है बैठ बैठ एक्जाम देने से पहले तब तो कोई पॉसिबल हो पाएगा उनके लिए वारना शायद एक्जाम के दिनों में यह अपने आप में नहीं प्रॉब्लम हो जाएगी चलिए सेकंड पर चलते हैं वाट प्रसीजर वूट भी फॉलवड बाइस याई फॉर एडि नहीं है तर्मल स्कैनिंग होनी भी चाहिए हम इसको जो है वो अच्छा मानते हैं नहीं इसमें स्टूडंट बिल भी हैंट संटाइज बिफोर एंटरिंग देस कोई बंदा रहेगा जो इंशॉर करेगा के था इसमें बहुत कर के दाए तो अमें इसमें भी दिक्कत नहीं ह जाते हैं तो करेंगे अपर करना भी चाहिए घर पे भी करते हैं अपनी कोई दिक्कत नहीं है स्टूडेंट विल भी अड्मिटेट ओनली इफ यार विरिंग फेस्क मास्क ठीक है ना सपोस्ट करो कोई बंदा भूल जाता है सपोस्ट किसी का गिर जाता है तो मेरे खाल से इं सब्सक्राइब करेंगे क्या तो देखें इसके लिए इसके लिए इसके लिए इंस्टिट्ट्ट कह रही है नो सच स्टूडेंट विल नाट वी अलौट एट एग्जामिनेशन सेंटर विद फीवर ट्रेस्ट इन थर्मल स्कैनिंग अगर कोविड के कारण नहीं हुआ वैसे ही नॉर्मल अलका सा बुखा रहे तब क्या होगा प्रूस्टूड को मना कर सब्सक्राइब कर देंगे क्या देखो क्या कहती इंस्टूट्ट इसके आगे इसको हैं हावर फिस्टूडेंट प्रोड्यूसे वैलिड मेडिकल सेर्टिफिकेट उसे पर्मिट करेंगे शुल बीशूट बैदेशनल प्रेक्टिशनर विविए डिग्री और मोर् शेटिव दिकत नहीं है तो बच्चे को एक तरीके से एक कहना चाहिए सपोर्ड मिल गया है यह वह उसको हलका फिलका बुखार पिया कोई कर नहीं स्रेटिपिकेट देगा तो एंट्री हो जाएगी तो इसमें को दिकत नहीं है हमारे को फूर्थ वाट विल एपन इस्टूडेंट फ और मास ऑन नीड बेसे चलो वह इंस्टिटूट एंशर कर दिया कि वह कुछ मास का इंतिजाम रखेंगे अब हो सकता प्राइस दिकत नहीं तुझे में थोड़ा पड़ा पैसे भी ले जाने पड़ेंगे अपने को ताकि मास खरीदना पड़े तो हम मास खरीज सके महां से । इसके लिए अम यह नहीं कह सकते हैं पैसे भी नहीं लाए यह नीं करना अपने को नेक्स्ट विल्ड diary मिनेशन सेंटर विशनेताईज होना ही चाहिए लिगंझे उनको करनाужा पड़ेगा पर इंस्टिट नियुका एंकorno महा रहे ही वहो अपने नजर में इन सब को करव यहां पर हम जरूर इंस्टिटूट से चाहेंगे और मैं लिखूंगा भी लैटर में इंस्टिटूट का उफिशल इस बात को इंशूर करें कि उसकी प्रेजन्स में सारा कोई दोराय नहीं है क्योंकि उनकी भी जान को खत्रा हो सकता है स्टूटन का भी हो सकता है तो उनको भी लेना चाहिए हमने इसको बहुत अच्छे से लाबरेट भी किया था उपीनियों में अपने अपने अप्टू नॉम्बर ट्वेंटी ट्वेंटी एग्जामिनेशन ओल्ली फॉर दर स्टूटन्ट हूप्टेट आउट फॉर आउट तो जैसे हमने आपको उपीनियों में कहा था अगर एक्जाम देते हो फेवरेबल नहीं आया तो आपके लिए है नेक्स्ट विल्द नवंबर ट्वेंटी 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 विल भी लास्ट एटेंट फॉर फाइनल यह पॉइंट हमारे पिछली बार भी था और मन में था और हमने ऑपीनियों में कहा भी था कि वैसे त इस पर देशन आउंस कर रखा था कि ट्वेंटी नवंबर ट्वेंटी विल विल भी लास्ट एटम्ट तो जो मई में देना चाहता है वो दे उसको मैं मैं जुलाई भी मिलता है और जो नहीं देता है उसको केवल नमर मिलता है तो यह थोड़ी नाइन साफी होगी तो हमने में कहा था आपको कि शायद इंस्टिटूड के लिए सोचेगी में 21 तो देखें क्या कहती इंस्टिटूड के लिए एस पर देशिशन अगांसिल 6 अटेम्ट सार टो बे गिवन फर दे स्टूडेंट अनूंस कर दिया था अकॉर्डिंगली वर दोस स्टूडेंट तो फिर आप यह सोच सकते हैं आपको कब देना चाहिए और नवंबर उसका लास्ट हो जाता है तो इसको सपोर्ट करने के बारे में काउंसल सोचे अगर वो इतना कह रही है तो इसके पीछे छिपा इंडिकेशन समझ लो आपके लिए भी 21 होगा तो इसके साब से ओल्ड को और उस वाले फाइनल के भी लोग डिसीशन ले सकते हैं यह आपके फेवर की बात इंस्टिट्यूट ने कहिए इंस्टिट्यूट जो है ना अल्टिमेटल एक पेरेंटल बाडी है यह हम सब को समझना पड़ेगा ना सब चीजें सोच के वह काम को किया करती हमें कुछ समय भी देना पड़ता है और उन्हें बहुत सारी चीजों का ध्यान रखना पड़ता है तो नेचरल सी बात है इन सब चीजों को देखते वे हमें कुछ तो उनके बारे में सपोर्ट भी सोचना चाहिए नेक्स्ट वैदर देनेक्स एक्षामेनेशन विल बीहल इन नवंबर 2020 औ पर देशेडियू अनौंबर 2020 एक्षाम साइकल विल कमेंस फर्स्ट वीक ऑफ दिसमबर चलो यह भी क्लियर कर दिया तो भी नुवंबर के लिए नवंबर के लिए फर्स्ट वीक में होंगे फर्स्ट वीक में मिड फ़स्ट वीक हो जाएगा नेक्स्ट वाट विल एपनेश अब क्या होगा यह सब्सक्राइब आए और बहुत सारी टीचर ने पूछे थे मैं कहता हूं एक हल्द डिस्केशन वहा है यूट्यूब के ऊपर भी और इंस्टिटूट के साथ हमारे लैटर द्वारा इमेल द्वारा भी तो बहुत सारी चीज़ें इंस्टिटूट को भी सामने लाई गई है और जिन पर वो जवाब दे रहे हैं हमारे को तो क्या करेंगे इंस्टिटूट क्या कहती है इन केस रेजिदेंस स्टूदेंट विल फॉल अंडर दे कंटेंट्मेंट जोड सच स्टूड शल भी गिवन यह नहीं विल भी गिवन नॉट शल भी विल तो इसको हम केरी फॉरवर्ड कर देंगे अभी समय दिक्कत आती है मैंने दो पेपर दिये तो क्या दो पर ही मेरे देने पड़ेंगे आगे चलके या मुझे चारों देने पड़ेंगे इसके बारे में इन्स्टिटूट को फिर से पूछना पड़ेगा मैं डेक्स वाट वि अब कम्स अंडर है हम पढ़ रहे हैं 11th पॉइंट और हो कुछ पॉइंट इसमें से मिस हो गए क्या चलो देख लेंगे अभी उनको भी देख लेंगे पर तो आई कहता है आई से विल टेक नेसेसरी स्टैप्स तो शिफ्ट दो सेंटर्स एक है न उसके बारे में इंस्टिटूट जा है वह सोचे की जरूर चलो तो यह देखते हैं और क्या कहा जा रहा है एक और पॉइंट कह सब्सक्राइब तो मिले गई और उसके साथ साथ काइंडी नोट इस स्टूटेंट हैस्ट राइट कंप्लीट ग्रूप इन नेक्स अक्शन वाच्छा यह बात क्लियर कर दी इंस्टिटूट ने उनका कहना है कि अगर सपोज करो एक पेपर दो पेपर या तीन पेपर के बा तो यह दोनों चीजों का benefit तो नहीं मिल सकता हमें इस बारे में सुचना पड़ेगा नेक्स्ट वाट विल हैपन इफ एनी स्टूटेंट हैज अपीर्ट फॉर आल पेपर्स ऑफ वन ग्रूप बट दूरिंग दूरिंग अनी पेपर दे सेकेंड ग्रूप इस रेजिदेंस इस एंटर कम्स अंडर दा कंटेंट में जोन फर एनी पार्शल अटेंटनेंस वेरी गोड अच्छा यह भी हो गया दो गुरूप का एक्जाम देना था मुझे एक ग्रूप मैंने दे दिया और आप सेकंड ग्रूप के पर शुरू होते ही वह वो अगया तब क्या करेंगे बहुत अच्छा सवाल है यह तो in that case first group will be taken completely appeared वो तो दे दिया आपने चलो वो मालनी हमने then kindly note that the student has to write the second group in the next examination shifting of partial paper is not allowed चलो यह भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है अब यह जरूर स्टूट इसमें से कही कह सकते है जो दे दिया उनका मतलो अब इस्टिटूट ने ही चलते हैं कि हमें देना है तो एक ग्रूप एक साथ देना है पार्शल नहीं दिया जाएगा नेक्स्ट वाट विल हैपने इस स्टूटेंट इस फाउंड कोई 19 पॉजटेव आइधर बिफोर द्यूरिंग एग्जामेनेशन और इस नौट इन गूड हैल्ट एक्जामेने लुट विल नौट विलाव टॉट अपीर जुलाई 2020 नेचली वीड सुटेटेशन में विल बीट एक्टव इस एए इन नेक्स एक्टामेशन साइकल नौमबर ऑन सब्सक्राइब पर नेक्स एक्टाउट निक्या तो तो इंस्ट्रिटूट नौमबर में मुझे अपने भी मेज रही है लुकिंग इंटो थे हैल्थ स्केर दूटू पैंडमिक एन स्टूट फाइंडिंग इंसल्व इंडिकेटिव सिंटम्स एट अनी पॉइंट पॉर नेक्स एग्जामनेशन साइकल उन्द सब्मिशन अफे वैलिड मेडिकल सट्टिफिकेट अपने आप इंस्ट आप अच्छा सोचा गया है बच्चों को तकलीफ नहीं होगी से इफ एनी स्टूटेंट ड़स नौट चूस्टू अप्ट आउट नाओ कैन लेटर आप्ट आउट फ्रॉम्द एग्जामनेशन यह बड़ा सवाल आयता आपने का ता विंडो नहीं खुलती है क्या कह रहें इट विल बी पर्मिटेड ओनली इंडे केस रेजिडेंस ऑफ सच स्टूडेंट फॉल्स अंडर देंगे पर यहां पर राइडर है कह रहा है कि अगर आपका घर कंटेंट में जोन में आ गया या आपके हल्ट कंडिशन ठीक नहीं वी तो ऐसे केस में हम आपको यहां से आग सब्सक्राइब होगी हमारी नेक्स्ट इस एनी स्टूडेंट आप्ट आउट नाओ यह सवाल अच्छा है मैंने अभी तो सोच लिया मैं नहीं देता फिर बाद मुझे लगा मुझे देना है तब क्या होगा तो क्या कहते इंस्टिट्यूट सच चेंज विल नाट भी पर्म सब्सक्राइब लेकिन एक बर आपने मना कर दिया मैं नवंबर में दूँगा तो फिर आपके पास यह पर्मिशन नहीं है कि आप जुलाई में दे दो तो यह क्लियर कर दिया उन्हों ने नेक्स्ट इफ एनी स्टूडेंट चूज अप्ट आउट नाओ एन लेटर इंस्ट इस बातों को लेके कई लोग कह रहे थे यह इंस्टिटूट हमें तो दो दिन दे रही और खुछ जुलाई तक ले रही है तो इसके लिए एक बात कह रही है इन सच केस ऑल दे स्टूडेंट विल भी शिफ्टेट तो नमबर 2020 एक्जाम साइकिल विद आल बैनेफित इं टर पर्मिटेट 17-20 की बीच में करना है इसके लावा पर्मिशन नहीं है इस्टूडेंट डिसीशन टेकन तुरू दे करेक्शन विंडो फ्रम 17-20 विल फिल फाइनल लोग चेंग विल बी एंटर देर आफ्टर तो इसमें मेरा इंस्टिट्यूट को एक छोटा सा कहना है कि सब्सक्राइब नहीं होगा तो क्या करेंगे पेपर पतारा नहीं हमार पास में सच स्टूडेंट सार एडवाइस तो सब्सक्राइब अप्लोड स्केंड कॉपी और एंट रिटन डिकलरेशन दुली साइंड एंट इसका भी एक तरीका इंस्टिट्यूट ने निकाल लिया लास्ट वह विल वाटर भी प्रोवाइड इद एग्शमेनेशन सेंटर दूरिं दे कंड़क्ट अग्जाम पाने क बड़ा लबड़ा रहता है लाने नहीं देती इंस्टिट्यूट क्या होगा यह बट स्टूडंट आर एडवाइस इन देर ओन इंट्रेस्ट केरी दियर ओन वाटर बाटल एडड एग्जामेनेशन सेंटर तो इंस्टिट्यूट परमिट करेगी आपकी वाटर बाटल को आ हां हमारे यहां 45-50 डिग्री सेल्सियस रहता है तेंपरिचर और हुमिटी भी रहती है बारिश का भी सीजन शुरू हो जाएगा तो एक बड़ी दिक्कत रहेगी इसके बारे में थोड़ा सा बात हमें सोचना पड़ेगा तो यह पहले मुझे दिक्कत दिखी थी जो मैंने मिल रहे हैं जुलाई नमबर जुलाई नमबर और कुछ के लिए तो में 21 तक आप जा रहे हैं और इसके साथ साथ कोविड सिचुएशन हो जाती है तो सभी को आगे फर्दर जो है नमबर 19 में नमबर 20 में आटोमेटिकल अकॉमोडेट कर दिया जाएगा और एक और बात जो नहीं है तो उसके लिए आप हैंड रिटन फॉर्म में दे सकते हो वाटर बटल आपको साथ दे जाना है तो मेरे ख्याल से काफी सारी चीज़े क्लियर हो गई है और एक बार मैं चाहूंगा आप सब भी इसको अपने इसाब से पढ़के देखें और हम भी इसके उपर एक औ बना चुके हैं तो जरूर आपको एक्जाम देना चाहिए और अगर आप तक फस्स ग्रूप चूज कर रखे थे और आपको लगता था मुझे दो ग्रूप देना चाहिए तो आपको समय है आप जो है वह वह आप्ट आउट करें नवंबर में दोनों ग्रूप की कोशिश कर करें और मैंने पिछले ओपीनियन में भी कहा था आपको उल्ड कोर्स आईपी सी के लिए आपके बाद दो अटेम्ट हो गए जुलाइए नवंबर नवंबर से यह आगे नहीं जाएगा और जहां तक ओल्ड कोर्स फाइनल की बात है तो उनके लिए जुलाई और नवंबर आपको जो है अपने एक्जाम के टियार से झायरे में लग जाना चाहिए और इसमें हमारी तरफ से जो जो भी रहें में खास तोर से आपको सवाल पूछे जाएंगे केस स्टडी पे मतलब ये भी नया होगा आपके लिए तो इन दोनों के बारे में कल हमसे जुड़ी है शाम को पांच बजे वेबिनार पे हमने जो है इसके लिए कोस्टर रिलीस कर दिया है और आप गूगल का फॉर्म रजिस् स्टेडी इस के एंड एम सी क्यूज को डिसकस करेंगे